नमस्काँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप part 1 का form fill up कैसे कर सकते हैं जिन लोगों को पता है वो ये वीडियो यहीं छोड़ सकते हैं और जिन लोगों को नहीं पता है वो इस वीडियो को end तक देखेगा तो जैसा कि उनिवर्सिटी की तरफ से परिक्षा form philab का डेट खुसित कर दिया गया है साथ ही form philab को लेकर एक guideline जारी की गई है उनिवर्सिटी ने अपने letter में साफ कहा है आगे आप letter देख सकते हैं उनिवर्सिटी ने अपने letter में साफ कहा है कि सभी student को university की website पर जाकर अपना examination form जो है वो download करना होगा जो 29 तारिक को होगा 29 तारिक से हो जाएगा download होना उसके बाद वहाँ से जो आप form download करेंगे उसे आपको अपने college में 2 तारिक से 8 तारिक तक जैसा कि मैंने बताया था fine के साथ और without fine 14 तारिक तक आपको submit कर देना है अब यहाँ process क्या है आप जो form download करेंगे वो पहले से fill up किया हुआ रहेगा बस आपको वो download करना है और college में ले जाकर fee के साथ दे देना है fee दे देने के बाद college आपका नाम UMIS portal पे mark कर देगी और आपका admit card आ जाएगा साथ ही जो X student है वो blank form लाकर fee के साथ जमा कर दे उनका भी form fill up हो जाएगा TMVU से जुड़ी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें धन्यवाद